फ्रूट में ब्लूबेरी, एप्पल, ग्रेप्स, अखरोट, चेस्टनट, वालनट, ये सारी चीज़ें लगाई। फ्री में ट्रेनिंग भी देते हैं, उनको पौधे भी उपलब्ध कराते हैं। कुछ पौधे मैं अपनी ओर से भी लोगों को बांटता हूँ। बंजर खेतों को उनको सही करके उसमें बागवानी की जाए, डेयरी फार्म किया जाए, नर्सरी का कारोबार किया जाए, तो उससे यहाँ का युवा काफ़ी अच्छी आमदनी कर सकता है। आजकल इतना अच्छा कॉन्सेप्ट है, खाने वाले लोग ज़्यादा हैं, प्रोडक्शन वाले कम हैं। ग्राफ्टिंग भी सिखाते हैं, पौधे लगाना भी सिखाते हैं, कैसे नर्सरी का लेआउट होता है, कि कितने गड्ढे खुदते हैं, कितनी दूरी में लगते हैं, ये ट्रेनिंग हमारे यहाँ फ्री में मिलती है।
रोजगार की तलाश में पहाड़ों से पलायन एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन नैनीताल के एक किसान ने अपने आप बागवानी का ऐसा मॉडल अपनाया है जिससे युवा प्रेरित हों और वो छोटी-मोटी नौकरी के लिए पहाड़ों से, अपने गांव से दूर ना जाएं, बल्कि अपने गांव में ही उस मॉडल को अपनाकर वो एक अच्छी आमदनी कर सकते हैं। इनके बाग में आपको ब्लूबेरी, अखरोट, अंगूर, तमाम अलग-अलग तरीके की फसलें मिलेंगी। यहाँ पर वो नर्सरी का भी एक बड़ा कारोबार करते हैं। हमारे साथ में किसान देवेंद्र सिंह जी मौजूद हैं। देवेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। सर, ये बताइए कि ये हम आपका अभी देख रहे हैं जो पूरा बाग, यहाँ पर नर्सरी आपकी, अंगूर भी है, अखरोट भी है, ब्लूबेरी भी है, मतलब कई ऐसी फसलें जो यहाँ की है नहीं लेकिन आप कर रहे हैं। नर्सरी काफ़ी बड़ी।
अरोरा जी, ये मैंने जो यहाँ से उत्तराखंड से पलायन है, ये पलायन को रोकने के लिए एक डेमो, जो युवा रोजगार बेरोजगार युवा हैं हमारे, उनके लिए एक डेमो तैयार किया है, जिसमें मैंने फ्रूट में ब्लूबेरी, एप्पल, ग्रेप्स, अखरोट, चेस्टनट, वालनट, ये सारी चीज़ें लगाई, पियर। तो हमारे पास इतनी वैरायटियाँ हैं जो सारी यहाँ पे सक्सेस हो रही है, उसमें आमदनी भी किसान की बहुत अच्छी हो रही है। तो इसके बाद हमने नर्सरी का काम स्टार्ट किया। नर्सरी में भी हम लोगों को उनको फ्री में ट्रेनिंग भी देते हैं, उनको पौधे भी उपलब्ध कराते हैं। कुछ पौधे मैं अपनी ओर से भी लोगों को बांटता हूँ। तो इसमें काफ़ी संभावना यहाँ पे रोज़गार की बनी हुई है। जो यहाँ से युवा पलायन कर रहा है, आपका दिल्ली, रुद्रपुर, जो सिडकुल में फैक्ट्रियों में काम कर रहा है दस हज़ार पंद्रह हज़ार में, उसको यहाँ पे अपना ही बंजर खेतों को उनको सही करके उसमें बागवानी की जाए, डेयरी फार्म किया जाए, नर्सरी का कारोबार किया जाए, तो उससे यहाँ का युवा काफ़ी अच्छी आमदनी कर सकता है। और वहाँ जो पलायन, जो हमारे पहाड़ से पलायन हो रहा है, उस पलायन को काफ़ी रोका जा सकता है।
अ, सर, यहाँ पर आपने जो ये फसलें बताई, जैसे ब्लूबेरी है, ग्रेप्स है, अंगूर तो हम देख रहे हैं यहाँ पर इस समय आप देखें कि अंगूर की अच्छी यहाँ पर फलत हो रही है, अभी छोटे हैं हालांकि और बड़े होंगे काफ़ी अच्छे। अखरोट हमने देखा कि वो भी अच्छा यहाँ पर निकल रहा है। तो आ, क्या लगता है, यानी अगर ये यहाँ पर थोड़े से हिस्से में इतनी फसल आ रही है तो बड़े स्तर पर भी यहाँ पर इन चीज़ों को लगाया जा सकता है?
हाँ, बड़े स्तर पर किया जा सकता है। मैंने जैसे मेरे ऑर्चर्ड में आपने देखा, तो हमारा तो लगभग नर्सरी और बागवानी से कम से कम पचास लाख का टर्नओवर है। पहाड़ में इतना आदमी कम कर पाता है, तो इसके लिए मैन पावर हमने अरेंज यहाँ तो बहुत कम मिलती है, तो नेपाल से हम अरेंज करते हैं। इसके बाद काफ़ी अच्छे कारोबार यहाँ पे किए जा सकते हैं। युवाओं को जुनून होना चाहिए करने का, तो इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं। मैं तो युवाओं को यही संदेश दूंगा कि आप अपनी बंजर ज़मीनों को सही कीजिए, उसमें बागवानी कीजिए, डेयरी फार्म कीजिए, बी कीपिंग कीजिए, तो सारे रोज़गार हैं। आजकल इतना अच्छा कॉन्सेप्ट है, खाने वाले लोग ज़्यादा हैं, प्रोडक्शन वाले कम हैं, तो बेरोज़गारी की कहीं बात ही नहीं। आदमी पहाड़ों में कहता बेरोज़गारी है, कुछ करने का जुनून तो चाहिए, तभी आगे आदमी बढ़ सकता है।
आपको यहाँ तक बढ़ने के लिए कितना संघर्ष करना पड़ा?
मुझे तो संघर्ष करते करते कम से कम बीस साल में मैं यहाँ तक पहुँचा हुआ हूँ, तो बीस साल लग गए मेरे को यहाँ तक पहुँचने में।
तो फिर ये सुन के तो युवा वैसे ही डरेंगे कि 20 साल अगर संघर्ष के निकल जाएं।
नहीं नहीं
अब क्या स्थितियां हैं, बदली हैं चुनौतियां?
नहीं नहीं, चुनौतियाँ बदली हैं, टेक्निक आ गई है। जैसे हम हिमाचल जाते थे ट्रेनिंग लेने, दिल्ली इधर उधर देखने जाते थे, वो सारी चीज़ें यहाँ होगी। युवाओं को वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट ड्रिप देख सकते हैं, एप्पल ऑर्चर्ड देख सकते हैं, कुछ हम पौधे भी गिफ्ट दे सकते हैं। इतनी सारी सुविधाएं यहाँ पे हो गई हैं। तो हम तो बीस साल में पहुँचे तो हमारा टर्नओवर भी वहाँ पहुँच गया। तो आदमी पाँच दस लाख का भी अगर करे तो पहाड़ में काफ़ी अच्छा है। पहाड़ में आपकी सब्जी फ्री खेतों में उगा लेता है, दूध खाने को आदमी उगा लेता है, नहीं दूध पैदा कर लेता है, तो सारी चीज़ें यहाँ उपलब्ध हैं। सारा गेहूँ और आपका धान भी नीचे की बेल्ट में होते हैं, खाने के लिए सारी चीज़ खरीदने की कोई ज़रूरत है नहीं, फल फ्रूट सारे हो जाते हैं। तो यहाँ पर खर्चा भी कम है, शहरों की अपेक्षा आय कम है तो खर्चा भी बहुत कम है।
सर, ये जैसे आप अखरोट कर रहे हैं, अंगूर कर रहे हैं, ब्लूबेरी है, तो इनके अगर कोई पौधे चाहता है, पियर आप कर रहे हैं, कोई पौधे चाहता है, आपने कहा कि युवा काम करें, उन्हें इन पौधों की ज़रूरत होगी, तो क्या वो भी आपके यहाँ से उपलब्ध होते हैं?
हाँ हाँ, पौधे हमारे पास हर वैरायटी के उपलब्ध होते हैं। पौधे मेरे लगभग पूरे उत्तराखंड में अभी सप्लाई हमारी होती है। उद्यान विभाग भी हमसे लेता है, वैसे भी हमारे और जितने मित्र लोग हैं वो भी हमसे लेते हैं। हमने अभी जो बीस साल हमें हो गए तो हमें दस साल के बाद ये कारोबार थोड़ा बढ़ा है, पहले थोड़ा कम करते थे। तो हम जो हमारे पास इतने मदर प्लांट हैं, हम इसकी जो क्वालिटी है उसको मेंटेन रखते हैं। क्वालिटी अगर मेंटेन होगी तो आदमी दोबारा पौधे लेने आता है। जहाँ पे हमारे लोग नर्सरी का काम करते थे उनने क्वालिटी मेंटेन नहीं की, उनके बाद नर्सरी का काम ख़त्म हो गया। हमारा आप देखिए इतना माल लगा हुआ है, तो अगले सीज़न में आप आएंगे तो एक खेत में एक पौधा नहीं मिलेगा। तो क्वालिटी मेंटेन करके इतना फ़ायदा होता है।
नर्सरी शुरू करने के लिए किन बातों का ध्यान देना ज़रूरी है?
नर्सरी शुरू करने के लिए आपके पास थोड़े एक्सपर्ट होने चाहिए ग्राफ्टिंग और जो ज़मीन का लेआउट करने के लिए। थोड़ी आपके पास लैंड भी होनी चाहिए, लैंड खुली होनी चाहिए, उसको पेड़ नहीं होने चाहिए। जैसे पियर का पेड़ है, इसके नीचे अगर नर्सरी लगाएंगे तो पौधा ग्रो नहीं करेगा। तो उसके बाद उसमें उतना टफ नहीं है, उसमें थोड़ा सा ग्राफ्टिंग और बडिंग का आदमी को आइडिया हो तो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पौधों से खुद भी आदमी स्टार्ट कर सकता है।
तो ये जो चीज़ें आपने बताई सर, ज़मीन वाली बात, एक चीज़ जानना चाहेंगे, जो ज़मीन आपने कहा बंजर, तो ज़मीन को अगर उपजाऊ बनाना है क्या करना होगा?
तो ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए आजकल तो सरकार आपके पहले से तो यहाँ बैलों से जुताई होती थी, आजकल सरकार 80 परसेंट सब्सिडी में ट्रैक्टर उपलब्ध करा रही है, कृषि विभाग हमारी उत्तराखंड सरकार। तो उसमें जो एक लाख का आपको बीस हज़ार में मिल रहा है, उससे बंजर खेतों को जोतने में बहुत सुविधा हो रही है, तेल का भी उसमें खर्चा कम है। तो उसको भुरभुरा करके गोबर आदमी खुद घर में पैदा कर रहा है, गाय भैंस यहाँ लगभग पालते हैं लोग, वही है गोबर उसमें मल मिला के वो नर्सरी के लिए लैंड तैयार हो जाती है।
जो आपने ट्रेनिंग की बात कही, तो उस ट्रेनिंग में क्या इन पौधों को कैसे लगाना, इनकी देखरेख कैसे करनी, ये सब भी आप लोग बताते हैं?
हाँ, ये सब हम बताते हैं, हमारे पास एक्सपर्ट लोग रहते हैं जो ग्राफ्टिंग भी सिखाते हैं, पौधे लगाना भी सिखाते हैं, कैसे नर्सरी का लेआउट होता है, कि कितने गड्ढे खोदते हैं, कितनी दूरी में लगते हैं। ये ट्रेनिंग हमारे यहाँ फ्री में मिलती है।
ट्रेनिंग भी फ्री और सहयोग में पौधा भी फ्री,
पौधे फ्री, दो चार पौधे हम फ्री भी देते हैं।
ट्रायल करके देख लें।
जी जी जी। अभी हमारे मित्र एक आए थे, वो कहते हमने लगा के फल खा भी लिए, उनको भी फ्री में ही दिए थे।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने देखा कि कुछ करने की चाह होनी चाहिए, जुनून होना चाहिए। तो यहाँ पर जिस तरह का ये बाग, ये आप देख सकते हैं, अंगूर हमने आपको दिखा, अखरोट, ब्लूबेरी, पियर्स, कितनी सारी फसलें जो हैं यहाँ पर लगी हुई हैं। साथ में सेब जो यहाँ पर एक बेल्ट बन रही है उसको भी शामिल किया गया है। और जो युवा हैं, खास तौर से फोकस उन्हीं के ऊपर है कि वो यहीं अपने क्षेत्र में, अपने गांव में रहें, यहीं पर वो बागवानी करें, यहीं पर वो नर्सरी का काम करें। उसके लिए बाकायदा उन्हें निःशुल्क प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। सहयोग में कुछ पौधे मुफ्त भी दिए आएंगे कि वो पहले ट्राई करके देख लें कि वो प्रयोग उनका कितना सफल हो रहा है और उसके बाद उस काम को आगे बढ़ाएं। तो आपने देखा एक शानदार मॉडल है जिससे अच्छी यहाँ पर आमदनी भी की जा सकती है और सबसे बड़ी चीज़ कि पलायन को भी काफ़ी हद तक रोका जा सकता है। Shailesh Arora, gaon junction.